बता दें कि आज जो कंपनी लेके आया ना वो Bharat forge company है। और Bharat forge में बनता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें मिलिट्री के जितने भी बंकर होते हैं, तोप होते हैं, ये जितने मिसाइल उसाइल सब कुछ होते हैं ना, उस कंपनी में बनती हैं, ठीक है। तो इसका कई प्लांट्स है, ठीक है। तो अब तो मुंडवा में ही ये रिक्वायरमेंट आई हुई है और किस किस का रिक्वायरमेंट है मैं आपको क्लियर करके बता देता हूँ। यहाँ से जहाँ पे हम रहते हैं यहाँ से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर है मंडुआ। तो चूँकि हम वहाँ पे पहुँच नहीं पाएंगे और नंबर भी दे देंगे आपको, प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। आप लोग चले जाइएगा वहाँ पे, कैसा है सब कुछ आपको लास्ट तक वीडियो में बन रहा क्या ये चाहिए सब कुछ बन बता देंगे। और आप लोग कमेंट करके बोलते हैं, पूरा वीडियो नहीं देखते, इसके लिए कमेंट करके पूछते कि कौन इसमें क्या है, एज क्या है, मतलब पास आउट क्या है। तो लास्ट तक बने रहिए, तभी आपको क्लियर पता चलेगा और तभी उनको कॉल कीजिए और बात कीजिए, ठीक है। और तो जितने लोग हो वीडियो देख रहे हो तो सभी लोगों से कहूँगा चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। और हमारा चैनल का नाम ही Rojgar Mela 316 है और हर एक लोगों को बेरोज बेरोजगार को रोजगार देने का अवसर काम करता है और बिल्कुल फ्री में बताते रहते हैं, ठीक है। और नंबर भी प्रोवाइड करवा देते हैं कि आप नंबर लीजिए, बात कर लीजिए, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल का भी नाम बता देंगे तो भी आपका हो जाता है, ठीक है। तो ठीक है, और आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा आपका भी समय ज़्यादा बकवास ना करके काम की बात करते हैं, ठीक है। और ये कंपनी है Bharat forge limited company है, Bharat forge लिमिटेड। ये मुंडवा pune में है और यहाँ पे जितनी भी आर्मी की गाड़ियाँ बनती हैं, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा तोप है, ये सब मिसाइल उसाइल जितनी भी सब कुछ है, ठीक है, ये Bharat forge लिमिटेड कंपनी में बनती है। ये कंपनी में क्या है, ये बहुत पुरानी कंपनी है, ये गवर्नमेंट के दायरे में ही काम करती है, ठीक है। तो थोड़ी सी वहाँ पे प्रोसीजर क्या है, आधार कार्ड, पैन कार्ड जो सर्टिफिकेट है वो सब कुछ आपको लेके जाना पड़ेगा, कैंटीन बस की सभी फैसिलिटीज है, ठीक है। और किसी को भी पैसा नहीं देना है बिल्कुल। और पी एफ एस आई सब कुछ आपको जनरेट करके मिलेगा उस कंपनी में। एक हमारा इससे पहले एक Bharat forge करके कंपनी, उस कंपनी के गेट पे जाके हमने वीडियो शूट किया था, बनाया हुआ था, ठीक है। और उस वीडियो में राजेश सर भी है, ठीक है। तो अभी मुझे आया था तो बोले कि एक वीडियो बना दो आओ, लेकिन हम बोले सर अभी हमारे पास टाइम नहीं है जो कि हम मुंडवा आ सकें, लेकिन सॉरी सर, लेकिन हाँ मैं एक पर्सनल आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि उस कंपनी में हमने जाके देखा बहुत सारे ऐसे लोग थे और मुझे भी ऐसा लगा कि अगर मान लो हर एक लोग आर्मी में जाना चाहते हैं, जो लोग नहीं जा सकते हैं तो वो लोग बाहर से भी आर्मी की, आर्मी आज हमारे देश की सेवा कर रहा है, ठीक है, रक्षा कर रही है, और हम क्यों ना आर्मी के लिए काम करें, क्योंकि हर एक कंपनी में हम काम करते हैं तो उसमें उतना ही काम करना पड़ता है। अगर उस कंपनी में काम करते हैं तो फैसिलिटी जान लीजिए, सब कुछ जान लीजिए, आपको सबसे बड़ा देश के जो आर्मी के लोग होते हैं उनकी सेवा करने का अवसर मिल जाता है, ठीक है। और आप कभी भी बोल सकते हैं देश के लिए सेवा के लिए हमने काम तो नहीं कर पाए, मौका नहीं मिला, लेकिन हाँ जितने भी आर्मी के बंकर तोप ये सब मिसाइल उसाइल बनती है उस कंपनी में हमने काम किया है। और क्या क्या काम है, मैं बहुत ही अच्छा काम है और मैं आपको क्लियर करके बताऊं, अच्छी सैलरी है सब कुछ, ठीक है। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए और बताते हैं आप लोगों को, ठीक है। ये Bharat forge company है, ये कंपनी मुंडवा में है और इसकी अरे तो बहुत ही टॉप की कंपनी है, ठीक है। इसमें अभी सी ओ टू वेल्डर्स की ज़रूरत है, सी ओ टू वेल्डर सात सी ओ टू वेल्डर्स की है। इसमें आपको ठीक है, फीटर की आठ है, ठीक है, और ग्राइंडर की दस है। इतने लोगों की मतलब दस आठ, ठीक है। तो आप लोग अगर सी ओ टू वेल्डर्स हैं, आपका एक्सपीरियंस एक से पाँच साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है। आप फीटर हैं तो फीटर का भी एक्सपीरियंस एक साल से लेके पाँच साल के बीच में होना चाहिए। अगर आप ग्राइंडर हैं तो ग्राइंडर का भी एक साल से लेके पाँच साल के बीच में एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और आपको बता दें ड्यूटी टाइम आठ घंटे की है। सैलरी आपको बता देते हैं, अगर सी ओ टू वेल्डर्स है अब तो आपका पच्चीस हज़ार से एबव पच्चीस हज़ार सत्ताईस हज़ार स्टार्टिंग में आपकी सैलरी लगेगी। आपके इंटरव्यू के ऊपर डिपेंड करता है, वहाँ पे आपका bharat forge में आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू जब होता है, हमने गया था वहाँ पे, जब इंटरव्यू होता है तो आपको तुरंत नहीं रखा जाता है। आज इंटरव्यू होगा तो सुबह शाम तक पता चलेगा कि आपका इंटरव्यू पास हुए या फेल हुए, ठीक है। फिर तीन दिन के बाद आपका सेफ्टी का ट्रेनिंग होगा, फिर उसके बाद मेडिकल होता है, ठीक है, फिर उसके बाद आपकी एक ज्वाइनिंग होती है। मतलब इसमें कम से कम दस दिन का प्रोसीजर लग जाता है। लेकिन आप सैलरी भी जान जाइए कितनी सैलरी है सी ओ टू वेल्डर्स का। कम से कम अगर आपको आता है वेल्डर का काम आता है तो सीधे bharat forge में जाइए। एज का कोई भी क्राइटेरिया नहीं है, कितना भी एज है आपका चलेगा, ठीक है। और आपको बता दें कि आप फिटर हैं चाहे वेल्डर हैं, सेम यही प्रोसीजर है। फिटर और वेल्डर का मैं भी सैलरी अभी क्लियर कर देता हूँ। इसमें भी सैलरी अठारह हज़ार से लेके आठ घंटे का सत्ताईस हज़ार तक है। जैसे इंटरव्यू आप फेस करते हैं उसके हिसाब से आपकी सैलरी आती है। मंथली का ओ एच आर क्रिएट करता है, ठीक है। और आपको बता दें इसमें सैलरी आ जाती है सात या पाँच तारीख के बीच में ही, ठीक है। और मैं वहाँ का जो एच आर हैं उनका नंबर दे देता हूँ, और एक कंट्रैक्टर हैं, ठीक है, उनका नंबर दे देता हूँ, राजेश सर करके हैं। और एक हमारा सबसे bharat forge का वीडियो हमने गेट पे ही जाके, कंपनी के गेट पे ही जाके बनाया था, फील्ड में सत्तर किलोमीटर दूर पड़ता, बहुत दूर पड़ा था मुझे, लेकिन इसलिए इस बार हमने यहीं पे बैठ के ही बना रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं, अभी भी देख बता देते हैं, ठीक है। और आपको उसमें फैसिलिटी क्या-क्या मिलेगी, आपको पीएफ मिलेगा, एसआई मिलेगी, ठीक है, और जो भी है सब कुछ आपको मिलेगा, कैंटीन की व्यवस्था है। और आपको सबसे बड़ी बात बता दूं दोस्त, उस कंपनी के पास अगर आप जाते हैं ना, उस कंपनी में अगर आपका होता है तो आपको रूम प्रोवाइड करवा के दे देंगे, ठीक है। लेकिन रूम का पैसे आपको पहले स्टार्टिंग में पे करना पड़ता है, दो लोग चार लोग हो जाएंगे तो हज़ार हज़ार रुपये करके आप लोग को तीन हज़ार चार हज़ार का रूम हुआ तो आपको पे करना पड़ता है, ठीक है। तो और सबसे बड़ी बात आपको ऑफर बता दें कि वहाँ पे जो कंपनी है, कंपनी के जस्ट बाहर में आपको कभी खाना बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जस्ट सामने में दस रुपये में सिर्फ भोजन थाली करके बहुत अच्छा खाना बनता है, मैंने खुद वहाँ पे खाया है। और और खाने की बात करें ना तो बहुत चावल जितनी चाहें उतनी बार ले सकते हैं, ठीक है, पेट भर जाता है, ठीक है। और आपको आपको बता दें कि नंबर आपको बता देते हैं और डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल देंगे, आप लोग बात कर लीजिएगा। और इतना अच्छा कंपनी आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि हमने उस कंपनी में गया था तो, तो हमने देखा था जितनी सेफ्टी, ठीक है, काम कम सेफ्टी ज़्यादा है उस कंपनी में, ठीक है, काम कम सेफ्टी ज़्यादा है उस कंपनी में। आप चाहो तो वहाँ पे जा सकते हैं, ठीक है। और नंबर भी दे दूँगा, किसी को नौकरी के नाम पे पैसा ना दीजिएगा, ठीक है, नौकरी के नाम पे किसी को पैसा नहीं देना है। अगर आप देते हैं तो उसके ज़िम्मेदार आप खुद होते हैं, ठीक है। हम पहले भी इस बात को बोलते हैं और अब भी आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो किसी को भाई पैसा न दीजिए, ठीक है, नौकरी के लिए पैसा प्लीज़ आप लोग ना दीजिए। हम जितनी भी रिक्वायरमेंट बताते हैं बिल्कुल फ्री बताते हैं, तो आप सभी लोगों से कहूँगा कि आप लोग भी हमारा सपोर्ट कीजिए। हम भी अच्छी अच्छी कंपनी का हायरिंग तभी लेके आ पाएंगे, आप सभी लोगों को तभी बता पाएंगे जब हमारा भी आप लोग सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो thank you, और जितने भाई हैं सभी लोगों को दिल से धन्यवाद, ठीक है, थैंक यू सर.